तो फ्रेंड्स, मेरा कहने का ये मतलब था, किसी भी डिवाइस को जब आप मार्केट में प्रमोट करते हैं, पहले तो वो डायलॉग नहीं कि खुश तो बहुत हो गया आज तुम, तो जो लोग खुद इसको यूज करना चाहते हो बहुत खुश होंगे, आप अपने लिए यूज करेंगे। और बेसिकली डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री कहती भी वही है कि पहले आप इस्तेमाल कीजिए, फिर विश्वास कीजिए, फिर दूसरों को बताइए। जब तक आप खुद इस्तेमाल ना करें इसको प्रमोट करना ना शुरू, ठीक है। तो पहले आप इस्तेमाल करेंगे, लेकिन आपका अब जो अल्टीमेट गोल है, जब जो लोग भी इस ट्रेनिंग में हैं, जितने भी लोग इस ट्रेनिंग में हैं, I believe वो सारे यूजर तो है नहीं, वो सारे बिजनेस कंसल्टेंट हैं, सब बिजनेस कर रहे हैं। जो जिसको बिजनेस में इंटरेस्ट है वही ये ट्रेनिंग अटेंड कर रहा है। केवल प्रोडक्ट यूजर बनना चाहता है वो ये ट्रेनिंग नहीं अटेंड करेगा, जो एमडीएम का कोर्स है वो नहीं करेगा। तो बेसिकली आप सब इसको फ्यूचर में प्रमोट कर रहे हैं। प्रमोट करने के लिए आपने अपने दिमाग में एक टारगेट ऑडियंस भी बनाया होगा कि महिलाओं को प्रमोट करूंगी, जिनको चेहरे पे पिंपल्स आ गए हैं, एक्ने आ गए हैं, this that, बहुत सारी चीजें आपने पीडीएफ में पढ़ा होगा उसके हिसाब से, या ब्यूटी पार्लर्स में प्रमोट करूंगी, इस तरह से आपने सोचा होगा कि पार्लर पार्लर ले जाके डेमो दिखाएंगे, बहुत सारा कुछ आपने सोचा होगा। बट जब भी आप इसके बारे में किसी को बताएंगे तो आपके सामने कॉमन, सबसे पहले तो आप क्या बोलेंगे, ये क्या है। फेस मसाजर कहने की गलती ना करें। अब कंपनी ने लिख दिया है एक पोस्टर में face massage device, but it is not a face massager. Face massager का काम सिर्फ ऊपरी क्लीनिंग और ब्लड सर्कुलेशन को इंप्रूव करना होता है ऊपरी लेयर्स में। This is not at all a face massager. ये उससे कहीं कहीं ज्यादा ऊपर लेवल की चीज है। It's a smart beauty device आप कह सकते हैं, लेकिन स्मार्ट ब्यूटी डिवाइस मतलब क्या, आप समझिए कि आप एक ऐसी कंट्री में ये बिजनेस को प्रमोट कर रहे हैं जहां पे एक तो शिक्षा कम है, लोग शिक्षित बहुत सारे हैं लेकिन फिर भी उनमें समझ कम। अगर आपने ब्यूटी डिवाइस बोला तो लोग समझेंगे ये सुंदर बनाने का कुछ मेकअप का डिवाइस हो सकता है। बहुत तरह के डिवाइस आते हैं जो मेकअप में हेल्प करते हैं, because जो लाइक पार्लर होता है इसको क्या बोलते हैं, ब्यूटी पार्लर। ब्यूटी पार्लर से आप क्या मतलब निकालते हैं? There's two three things, beauty parlour, beauty clinic and cosmetic clinic. तो ब्यूटी पार्लर का आप मतलब क्या निकालते हैं? मोस्टली ब्यूटी पार्लर का मतलब तो ये नहीं निकलता कि ब्यूटी से रिलेटेड कोई ट्रीटमेंट दिया जाएगा वहां पे, कोई थेराप्यूटिक इफेक्ट होगा। ऐसा करते हैं कई पार्लर्स में, ऐसा कि नहीं करते हैं, बहुत सारे कॉस्मेटिक ट्रीटमेंट्स या इस तरह के थेराप्यूटिक चीजें करते हैं पार्लर्स में, लेकिन बहुत कम, रेयरली। ब्यूटी पार्लर का जो मेन मकसद होता है ऊपर से आपको प्रेजेंटेबल बनाना, खूबसूरत बनाना। तो if you just call it a beauty device, तो इसका दायरा आप सीमित कर देंगे, इसका जो स्कोप है आप बहुत ही लिमिटेड कर देंगे, ये उससे कहीं आगे की चीज। It is not a just a beauty device, it is not going to make you beautiful. अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं कि माधुरी दीक्षित है, क्या वो ब्यूटीफुल नहीं है? किसको हिम्मत है यहाँ पे कहने की माधुरी दीक्षित ब्यूटीफुल नहीं है? Even at the age of sixty का अराउंड होगी वो, अभी सिक्सटी प्लस ही होगी। रेखा को देख लो, सेवेंटीज में, but still she is beautiful, but face पे रिंकल्स तो है, है या नहीं? अब तो माधुरी दीक्षित के भी हो गए हैं, फेस की स्किन लटकने लगी है। अब उनको ब्यूटी पार्लर में जाकर के या जो उनका ब्यूटिशियन है उससे मेकअप करा के प्रेजेंटेबल बनना पड़ता है पब्लिक अपीयरेंस के लिए, राइट? तो that is what a beauty parlour, beauty therapist और beauty device will do, will temporary make them presentable. But वो ब्यूटीफुल तो वो है, लेकिन उनका चेहरा में जो रिंकल्स आ गए हैं, फाइन लाइंस आ गए हैं, अगर उनको रिड्यूस किया जाए, they, they will still be beautiful. तो हमने उनके ब्यूटी के साथ कुछ नहीं किया, हमने उनके ब्यूटी को डिक्रीज करने वाले जो फैक्टर्स हैं उनको घटाया, उनको कंट्रोल किया, उनको ट्रीट किया। तो that is this device is going to do. तो उस ब्रॉड स्पेक्ट्रम स्कोप को देखते हुए you need to call it very smartly. Smart beauty device is a good name, सुनने में अच्छा लगता है, but that will not cover its all aspects जो ये डिवाइस कर सकता है। तो what you are going to call it? किसी के दिमाग में कोई नाम आ रहा हो, आप लोग सजेस्ट कर सकते हैं नाम। ओके जी मैम बताइए।
Beauty enhancing apparatus.
फिर से आपने ब्यूटी घुसा दिया। ब्यूटी को ही इनहेंस करेगा तो बंदा पार्लर में जाकर के दो हजार रुपए में करवा लेता है।
स्किन एनहांसिंग भी बोल सकते हैं सर।
नो चलिए ठीक है, आपके हिसाब से ये है। जी रूबी मैम आप क्या बोलेंगे इसको?
सर जैसे पार्लर में लोग हमें मतलब वो प्रेजेंटेबल ही बनाते हैं ऊपर से, तो ये भी तो वही काम करेगा ना सर।
हम्म
तो ये भी तो वही चीज हुई ना फिर। एक ब्यूटी डिवाइस।
हाँ, नहीं ये प्रेजेंटेबल नहीं बनाएगा वो, वो जो बनाते हैं वो टेम्परेरी होता है।
ये आपको प्रेजेंटेबल, आप ब्यूटीफुल है, लेकिन मैंने वही कहा ना कि माधुरी दीक्षित ब्यूटीफुल तो है, अभी भी है, उसको आप not beautiful नहीं कह सकते, बट चेहरे पर रिंकल्स तो है।
फिर सर जो जो हम सप्लीमेंट यूज करेंगे, पब्लिक कहेगी कि हम लोग हम सप्लीमेंट खा रहे हैं तो हमें क्या जरूरत है डिवाइस की।
हम्म
सर जो लोग सप्लीमेंट ले रहे हैं वो लोग ये कहेंगे जब हम सप्लीमेंट ले रहे हैं तो हमें क्या जरूरत है डिवाइस की।
वही चीज तो मैंने आपको समझाने की, वही चीज तो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि सप्लीमेंट का अलग स्कोप है, ये मशीन का काम क्या है वो समझना है। ये काम आप समझेंगे कि ये मशीन का क्या है, ये मशीन किस लिए है। बेसिकली जो लोग ट्रेनिंग, वो अब मैं उनसे पूछूंगा जिन लोगों ने ये ट्रेनिंग अटेंड की थी कि उनके हिसाब से ये मशीन का काम क्या है। उसके बाद मैं बताऊंगा और उसके बाद लास्ट में हम डिसाइड करेंगे कि इस डिवाइस का सबसे सूटेबल नाम, नोमेनक्लेचर क्या हो सकता है। Because company का जो पैकिंग आ रहा है उस पर तो खाली Cilvaris लिखा हुआ है, बाकी चाइनीज में लिखा हुआ है, किसी को नहीं समझ में आएगा कि क्या लिखा हुआ है। उस पर वो स्मार्ट ब्यूटी डिवाइस ही लिखा हुआ है, बट इसका जो स्कोप है उससे कहीं ज्यादा है। तो जिन लोगों ने ट्रेनिंग अटेंड की थी, अशोक जी ने भी ट्रेनिंग अटेंड की थी, अशोक जी आप बताइए आपके हिसाब से क्या नाम होना चाहिए इस डिवाइस का जो इसके सारे इफेक्ट्स को कवर कर सके। जो लोग नहीं जानते हैं वो तो मैं अभी पढ़ाऊंगा तो आपको समझ में आएगा, then only you can say. Ji Ashok.
Sir skin and wrinkles treatment devices होना चाहिए मेरे नाम से।
Skin and wrinkles treatment device, okay. और विकेश बंसल जी आप बताइए।
हेलो।
हाँ जी सर।
सर मैंने ट्रेनिंग तो नहीं अटेंड की, पर मेरे अकॉर्डिंगली इसका नाम होना चाहिए therapeutic facial device.
Therapeutic special device,
Facial, therapeutic facial device.
facial device, okay, facial Okay fine. जी जुमाना मैम आप बोलिए।
Uh, facial features apparatus.
Facial features apparatus, okay. जी दीनदयाल वर्मा जी आप बोलिए।
Very very good morning sir.
Good morning जी।
Face skin recharger device.
face Skin recharger, बढ़िया।
डिवाइस।
जी विनीता जी आप बोलिए।
Sir, long lasting beauty device.
Long lasting beauty device, ठीक है। चलिए आप सबने अपने अपने हिसाब से बोला एंड I hope कि जब ये ट्रेनिंग हो जाएगी तो उसके बाद आप सबका ओपिनियन चेंज होगा and you will have a new name in your mind कि क्या इसको कह-, कहना चाहिए, आप अपने लिए इसको क्या कहेंगे, that will define it. तो अब हम शुरू करेंगे हमारा ये आज का सेशन जो थ्योरेटिकल सेशन है केवल, जिसमें मैं आपको इस डिवाइस के बारे में कि है क्या ये बेसिकली वो बताऊंगा और उसके बाद आपको डिसाइड करना है कि आप इसको क्या नाम देंगे, ठीक है।
Okay, so the name, pronunciation, the brand name of this device is Cilvaris. Cilvaris, the secret beauty portable apparatus. Secret beauty. अब सीक्रेट ब्यूटी पोर्टेबल अपरेटस बोला, ये भी एक अच्छा नाम है, ये भी आप बोल सकते हैं इसको secret beauty portable apparatus. But ये नाम से बोलने से आपको लोगों को एक्सप्लेन करना, why I am asking you to devise a name. एक डिवाइस, ये डिवाइस वाला डिवाइस नहीं होता, दूसरा डिवाइस मतलब एक नया नाम इजाद करने के लिए मैं आपको क्यों बोल रहा हूं, because when you say the name, person को समझ में आना चाहिए कि ये क्या है, ये क्या करता हो। जैसे मल्टी फंक्शनल हेड केयर अपरेटस है, आप बोलते हैं हेड केयर, वो सर की क्या केयर करता है, तो लोगों को, ज्यादातर लोगों को सुनने में लगता है कि ये हेड मसाजर या सिर दर्द में काम आता हो, बट आप जानते हो वेरिकोस वेन में भी काम आता है, वो तो पैरों पे होता है, हेड से उसका कोई लेना देना नहीं। तो कई बार हम नाम की वजह से जस्टिस नहीं कर पाते। जैसे हमारे पास एक बहुत ही जादुई डिवाइस है जिसका नाम है ब्लड सर्कुलेटिव मसाजर। जब भी हम लोगों को बोलते हैं बीसीएम ना, उनको लगता है कोई वाइब्रेशन वाली मशीन होगी जो ब्लड सर्कुलेशन के इनहांस करती है, लगता है कि नहीं? तो वो मशीन तो उससे कहीं मतलब हजार गुना ज्यादा ऊपर के लेवल की चीज है। वो एक मल्टी थेरेपी डिवाइस जिसमें चार तरह की थेरेपी एक साथ होती है, लेकिन उसके नाम की नोमेनक्लेचर की वजह से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं या अंडर एस्टिमेट करते हैं मशीन। तो जैसे, जैसा कि मैंने बताया कि लोग इसको अंडर एस्टिमेट ना करें, और नहीं तो फिर आपके सामने सवाल आएगा ये क्या करता है, ये कैसे करेगा, आप बोलेंगे ये रिंकल ठीक करेगा, तो ये कैसे रिंकल ठीक करता है। तो बहुत सारे सवालों से बचने के लिए आप एक ऐसा नाम डिवाइस कर सकते हैं, एक ऐसा नाम इजाद कर सकते हैं जिस तरह से आप लोगों को ये बताएं तो उनको नाम सुनते ही, मतलब आपने अगर कोई पोस्ट डाला है तो पोस्ट का जो पहला लाइन होगा वो पढ़ते ही उनको समझ में आना चाहिए कि आप किस चीज, किस प्रोडक्ट के बारे में बात कर रहे हैं। ठीक है, उस नजरिए से देखिए, समझिए कि ये डिवाइस का बेसिकली काम है क्या, ये आपके या किसी के भी चेहरे के साथ क्या करने वाला है। और तो the secret beauty portable apparatus, तो अब उसमें बात करेंगे आगे कि ये डिवाइस है क्या, किस किस टेक्नोलॉजी पे काम करता है, कहाँ पे काम करता है, कौन-कौन इसको इस्तेमाल कर सकता है, कैसे इस्तेमाल कर सकता है और क्या फायदे वो एक्सपेक्ट कर सकता है। ये तो टीएंस का विजन, मिशन और वैल्यूज हैं जो आपको ऑलमोस्ट अब हर पीडीएफ में देखने को मिलेंगे कि टीएंस, हमारे टीएंस का विजन, मिशन और वैल्यूज क्या है, और ये मैं समझा चुका हूं, तो ये बार-बार इसको समझाने की जरूरत नहीं है। Let's get to the mission. Cilvaris Smart Beauty. The nomenclature of this device is Smart Beauty. Smart Beauty क्या होती है? स्मार्ट ब्यूटी डिवाइस नहीं ऐड किया। Cilvaris Smart Beauty. What is Smart Beauty? तो कोई भी बंदा स्मार्ट कब है? जब वो परिपूर्ण हो या परिपूर्णता के नजदीक हो।
एक बूढ़े आदमी को मेकअप करके आप उसके रिंकल्स छुपा सकते हैं, लेकिन जैसे वो धोएगा मेकअप धुल जाएगा और उसका राज बाहर आ जाएगा, उसकी, उसका जो असली रूप है वो बाहर आ जाएगा। तो that will not be called smart beauty. धूप में जाएगा चेहरा बिगड़ जाएगा, that will not be called smart beauty. The beauty which is always beautiful in all the conditions, and that can be natural beauty. ये पॉइंट को ध्यान में दीजिएगा, that can be natural beauty only. जो नेचुरल ब्यूटी है वही हर हाल में ब्यूटीफुल है। नहीं तो आप देखेंगे मेरे जैसे कुछ लोग हैं जो तैयार व्यार होकर के जब मीटिंग में आते हैं तब तो बड़े हैंडसम दिखते हैं, लेकिन जब सुबह सो करके उठते हैं तो भैरव बाबा टाइप दिखते हैं। तो इस टाइप का जो है वो, वही मैंने कहा ना, that is not natural beauty. तो what is natural beauty basically, इसलिए तो मैं बोल रहा हूं मैं भी खरीदूंगा ये। तो what is basically natural beauty? जो नेचुरल ब्यूटी वो है जब आप थके हुए हैं, जब आप सो के उठे हैं, जब आप तैयार हुए हैं, जब आप बारिश में भीग गए हैं, जब आपने फेस वॉश किया है, आप हर हाल में ब्यूटीफुल दिखने चाहिए। और वो तभी होगा when you have natural beauty, और that will be known as smart. तो स्मार्ट ब्यूटी क्या है, तो उसके लिए सबसे समझना होगा, क्योंकि जब हम ब्यूटी की बात करते हैं तो ब्यूटी is overall personality. अगर कोई इंसान का शकल बहुत सुंदर है लेकिन उसकी बॉडी सुडौल है या सिर गंजा है या कुछ, तो you can not say it beauty. तो beauty is overall, but this device is for your face का जो ये फ्रंट का जो आपका अपीयरेंस है, ये जो फेस और ये नेक इतना दूर, उसके लिए है। तो वहां पे ये, ये जो पार्ट है वहां पे क्या ब्यूटीफुल बनाना है इसको। अब ब्यूटीफुल बनाने के लिए मान लीजिए आपकी स्किन की क्वालिटी बहुत अच्छी है लेकिन आईब्रोज ऐसे बांस की तरह खड़े हो जाएं। मान लीजिए कोई लेडी है जिसकी स्किन तो बहुत अच्छी लेकिन आईब्रोज है ही नहीं, या बांस की तरह ऐसे खड़े हैं बेतरतीब, क्या आप उसको ब्यूटीफुल बोलेंगे? You will not call beautiful. So basically it is not about the whole beauty, अगर आप होल कंटेक्स्ट में लेंगे तो। बट ब्यूटी का सबसे बड़ा, क्योंकि फेशियल जो ये एरिया है इसमें सबसे ज्यादा, किसी को आप कितना भी सुंदर बना दो और दांत ही ना हो सामने के दो, फिर कैसी लगेगी ब्यूटी? तो ब्यूटी के बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं, so let's not get into that. Beauty का मतलब ये जो चेहरा है आपका, इसका 90% इसमें आईब्रो भी है, आपके आईलैशेस भी हैं, आप उसको भी करते हो आईलैश कर्लर से उसको वो करते हो, उसमें फिर लोग एक्सटेंशन लगाते हैं, बहुत कुछ करते हैं ब्यूटी के लिए। लेकिन जो इसका 90% हिस्सा है वो क्या है? स्किन। आपकी स्किन ही आपका 90% हिस्सा है।
तो बेसिकली अगर ये 90 परसेंट ब्यूटीफुल हो जाए तो बाकी चीजें तो थोड़ा सा टचअप से बंद हो जाएंगी। दांत नहीं है तो मुंह बंद रखो या नकली दांत लगवा लो, ये सारी चीजें हो सकती है। But the main thing is ये जो 90 परसेंट हिस्सा है उसको आपको बार बार, आप एक बार आईब्रो जाकर के सलोन में बनवा लेते हो, पार्लर में जो महिलाएं हैं, तो वो आपको फिर 10 दिन 15 दिन 20 दिन तक तो उसकी परवाह करने की जरूरत नहीं पड़ती। Am I right? ये प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है नहीं तो। लेकिन मेकअप तो आपको हर रोज करना पड़ता है, स्किन का ब्यूटी का ख्याल तो आपको हर रोज रखना पड़ता है। So the main purpose is to have a skin जो नेचुरली ब्यूटीफुल। तो जो ब्यूटी का अल्टीमेट गोल हुआ वो क्या, वो कि जो फेस और ये जो नेक का एरिया जो विजिबल होता है ज्यादातर लोगों का, वैसे तो आपके हाथ भी ब्यूटीफुल होने चाहिए, आपके पैर भी ब्यूटीफुल होने चाहिए, और हर चीज के तो आप पेडिक्योर करवाते हैं, मैनिक्योर करवाते हैं, बहुत तरह की चीजें होती है। लेकिन जो मेन फीचर जो सबसे ज्यादा दिखता है वो है आपका चेहरा, ये गर्दन और चेहरा, ये जो सामने की नेक है वो और चेहरा। तो बेसिक पर्पस ब्यूटी का ये है कि ये जो स्किन है वो नेचुरली ब्यूटीफुल है या नहीं है? नेचुरली ब्यूटीफुल होनी चाहिए कि जल्दबाजी में आप गए, पानी ऐसे मारा और चेहरा धुल गया, टॉवल से साफ कर लिया और you look beautiful. You don't need कि मेकअप करो, उस पर छत्तीस चीजें घिसो and then only you will look beautiful. No. तो उसके लिए आपके स्किन में बहुत सारे features होने चाहिए। आपके स्किन पे फाइन लाइंस, रिंकल्स, गड्ढे, दाग धब्बे, ये सब नहीं होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद और क्या, आपके स्किन की जो ऊपर वाली लेयर है वो डैमेज नहीं होनी चाहिए। आपके स्किन में ग्लो होना चाहिए। आपकी स्किन लटकी हुई नहीं होनी चाहिए, उसमें इलास्टिसिटी अच्छी होनी चाहिए। आपकी स्किन यहां से ऐसे लटक जाए तो आपका फेस ऐसे प्लेटफॉर्म शेप का हो जाता है, तो वो वी शेप होना चाहिए ऐसे। ये सारी चीजें स्किन में अगर वी शेप करने के लिए भी यहां से खींच करके यहाँ पे एक जैसा टेप जैसा चिपका देते हैं मेकअप करने वाले, तो वी शेप चेहरा दिखने लगता है, स्किन खींच जाती है। जब आप जाकर के सलोन में मेकअप करते हैं वनडे के लिए, ब्राइडल मेकअप, ये मेकअप, वो मेकअप, शादी, तो ऐसा करते हैं वो। लेकिन वो नेचुरली अगर आपका वी शेप हो, आपके स्किन का टेक्सचर अच्छा हो, आपके स्किन का जो इलास्टिसिटी है वो अच्छा हो, फ्लफी स्किन हो, वो उसमें मॉइस्चर सही ढंग से हो, ये सारी चीजें उस स्किन को नेचुरल ब्यूटी तक पहुंचाएंगी। तो वो होगा कैसे? वो होगा कैसे? वो तब होगा क्योंकि हर बॉडी का हर पार्ट इंक्लूडिंग स्किन, आपकी जो स्किन है वो भी सेल्स की बनी हुई है। सेल से स्किन के टिश्यूज बने और उसमें कई लेयर होते हैं, वो हम आगे पढ़ेंगे। तो जो सेल है वो तो डेड होंगे, उनकी तो एक लाइफ स्पैन होगी। तो जो सेल डेड होंगे उनकी जगह पे नए सेल चाहिए। अब नए सेल चाहिए तो उनकी स्पीड उतनी ही होनी चाहिए जितना आपके सेल के डेड होने की स्पीड।
लेकिन फेशियल स्किन के साथ समस्या क्या है कि इसके डेड होने की स्पीड नेचुरली ज़्यादा होती है। क्यों? क्योंकि ये एक्सटर्नल फैक्टर से बहुत ज़्यादा अफेक्ट होता है। पोल्यूशन चेहरे पे आएगा, धूल, धूप, मिट्टी और सारा कुछ चेहरे पे आएगा। अब फेस धोएँगे, वाटर में पोल्यूशन है, वो भी अफेक्ट करेगा। आप स्ट्रेस में रहेंगे, ऐसे आँखों, आपकी आँखों में प्रॉब्लम है, सिर दर्द हो रहा है, तो फेशियल स्किन को सबसे ज़्यादा स्ट्रेस होता है। तो बहुत तरह के जो फैक्टर्स हैं वो फेशियल स्किन को अफेक्ट करते हैं। तो फेशियल स्किन का जो ऑक्सीडेशन होता है वो भी सबसे ज़्यादा होता है। फेशियल स्किन को जो पोल्यूशन का अफेक्ट होता है वो भी सबसे ज़्यादा, इन्फेक्शन का खतरा फेशियल स्किन पे सबसे ज़्यादा, और खूबसूरत दिखने के चक्कर में लोग केमिकल वाला अत्याचार भी फेशियल स्किन पे ही सबसे ज़्यादा करते हैं। तो उससे भी तो रीजेनरेट भी वो सेल ज़्यादा तेज़ी से होने चाहिए। बाकी बॉडी में जो आपके सेल्स के रीजनरेशन की स्पीड है उससे ज़्यादा तेज़ी से होना चाहिए। तो ये होगा कैसे? फेशियल स्किन पे ये होगा कैसे? क्या बाहर से लगाने वाले एप्लीकेटर सफिशिएंट है? नहीं, आपको अंदर से न्यूट्रिएंट्स भी चाहिए। तो जो रूबी भाटी जी बोल रहे थे कि हम सप्लीमेंट्स खाते हैं, तो सप्लीमेंट्स उस कमी को पूरा कर देंगे। लेकिन फेशियल स्किन का स्ट्रक्चर कैसा होता है जो हम अभी समझेंगे, वहाँ पे ग्रोथ कहाँ से शुरू होती है, वो ग्रोथ बाहर तक कैसे आती है, आपकी बाहरी स्किन क्या है, बाहर से जाने वाली हर चीज, क्योंकि हमारी स्किन जो होती है वो एक लेयर के बाद वाटर प्रूफ होती है, उसमें अंदर पानी नहीं जाता। तो बाहर से दूसरी चीजें अगर आप अंदर डालने की कोशिश करेंगे तो वो किस हद तक एब्जॉर्ब होगा। तो इंटरनल न्यूट्रिशन तो आपको चाहिए ही चाहिए, लेकिन इंटरनल न्यूट्रिशन के साथ साथ आपके फेस का जो स्ट्रक्चर है, उस स्ट्रक्चर में कई चीज, आपके फेस का मतलब फेशियल स्किन का जो स्ट्रक्चर है, उस स्ट्रक्चर में कई कंपोनेंट हैं, वो किस तरह से फंक्शन करते हैं, किस तरह से डिस्ट्रॉय होते हैं और किस तरह से उनको आप सही से रीजनरेट कर सकते हो ताकि उनकी एजिंग ना हो, फास्ट एजिंग ना हो कम से कम। यानी उम्र का और प्रदूषण का जो आपके चेहरे की त्वचा पे प्रभाव पड़ता है, तो वो आपके त्वचा पे तेजी से ना पड़े। आपने देखा होगा बच्चा पैदा होता है ना कोई भी, जब बच्चा पैदा होता है और वो दो महीना, एक महीना, पंद्रह दिन ऐसे होता है, उसका रंग अलग हो सकता है, कोई गोरा, कोई सांवला, कोई हो सकता है, लेकिन स्किन सबकी अच्छी होती है। बच्चे की स्किन छूने में कैसी लगती है? क्यों? क्योंकि उसकी एजिंग नहीं हुई होती है, उसमें पोल्यूशन का इफेक्ट नहीं होता। धीरे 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 वही स्किन कैसी हो जाती है।
क्योंकि वो एजिंग का, पोल्यूशन का मार झेलती है और उस हद से रिपेयर नहीं हो पाती। तो ठीक है, माँ के पेट से बाहर निकलने के बाद आप स्किन को उस तरह से प्रोटेक्ट तो नहीं कर पाएंगे, लेकिन आप एजिंग को स्लो डाउन तो कर सकते हैं, एंटी एजिंग इफेक्ट्स तो ला सकते हैं। तो उसमें भी ये आपका जो डिवाइस है वो हेल्प करता है। जो एजिंग हो चुकी है उसको रिवर्स करेगा और आगे एजिंग फास्ट ना हो उसको इंश्योर करेगा। तो समझते हैं पहले स्किन के बारे में, डेली स्किन केयर मिथ्स। कि सबसे पहले तो ये समझिए कि हम जो डेली रूटीन में स्किन केयर अपना करते हैं उसके मिथ्स क्या है। मिथ्स मतलब गलत फहमियां जो हमारे दिमाग में बैठी हुई होती है, गलत फहमियां, वो क्या है? वो है कि अगर वॉशिंग अपने चेहरे को आप जल्दी जल्दी ऑल्टरनेटिवली गर्म पानी और ठंडे पानी से, तो बोलते हैं ना सरद गर्म हो जाएगा तो स्किन के जो पोर्स है वो श्रिंक कर जाएंगे तो पिंपल और एक्ने कम निकलेंगे। तो ये एक मिथ है कि गर्म पानी और ठंडे पानी से इससे क्या करेंगे आप, सेल्स के ऊपर अत्याचार करेंगे और उनका डीजनरेशन फास्ट होगा, आपके स्किन का टेक्सचर खराब होने लगे। तो ये गलती ना करें। जितना गहरा क्रीम आप लगाएंगे, पोत लेंगे अच्छे से, उतना ज्यादा मॉइस्चराइजिंग इफेक्ट होगा नहीं। जो थिकर क्रीम है वो मॉइस्चराइजिंग इफेक्ट कम देते हैं क्योंकि वो स्किन में एब्जॉर्ब ही नहीं है। तो ये एक मिथ है। तो आपका जो मॉइस्चराइजर होना चाहिए वो थिक नहीं होना चाहिए। उसके बाद pat vigorously to let nutrients enter into the skin, या स्किन उसको खा ले न्यूट्रिएंट्स को, तो ऐसे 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 लोग थप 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 करते रहते हैं, अपने आप को ही थपड़ियाते रहते हैं, तो वो भी नहीं करना है। That is also a myth. तो भाई मिथ तो है, तो ट्रुथ क्या है? तो उसके लिए आपको समझना पड़ेगा पहले अपने चेहरे की स्किन को। स्किन भी बॉडी के हर पार्ट में अलग अलग तरह की होती है, तो चेहरे की स्किन को समझते हैं। ठीक है, इसको अगर हम चेहरे के स्किन को और ब्यूटी के डेफिनेशन के, वैसे तो स्किन में चार लेयर्स होते हैं, लेकिन ब्यूटी के डेफिनेशन के हिसाब से देखें, लुक के डेफिनेशन के हिसाब से देखें, तो इसको तीन मेन लेयर में हम डिवाइड कर सकते हैं। एपिडर्मिस जो सबसे ऊपर की लेयर होती है, then dermis, उसके बाद सबक्यूटेनियस टिश्यू, सबक्यूटेनियस टिश्यू। तो जो इसकी जो थिकनेस होती है, अगर सबक्यूटेनियस टिश्यू जो ये मोटा सा ये मांस जैसा जो दिख रहा है, ये मेनली फैट और प्रोटीन का बना होता है। तो सबक्यूटेनियस टिश्यू का जो के अलावा जो इसकी थिकनिंग थिकनेस देखें तो वो आधे मिलीमीटर से लेकर के चार मिलीमीटर तक हो सकती है। मतलब जिसकी चार मिलीमीटर वो मोटी चमड़ी वाला इंसान हो। मोटी चमड़ी मतलब बेशरम वाला मोटी चमड़ी नहीं, वाकई में उसकी स्किन की क्वालिटी अच्छी हो, ठीक है। वैसे जो लोग बेशरम होते हैं उनको भी हम मोटी चमड़ी बोल देते हैं, वो वाली मोटी चमड़ी नहीं। तो ये जो चमड़ी होती है जो स्किन होती है ऊपर वाली, जो खाल होती है आपकी, वो जो आपका छिलका है वो बेसिकली आधे एम एम से चार एम एम तक हो सकता है। तो जितनी थिकनेस अच्छी होगी उसका टेक्सचर उतना अच्छा होगा। इसमें जो सबसे ऊपर होता है एपिडर्मल लेयर, वो मेटाबॉलिज्म जो आपका है, मतलब मेटाबॉलिज्म मतलब स्किन के सेल्स का जो सेलुलर मेटाबॉलिज्म है कि वो एनर्जी का मेटाबॉलिज्म कैसे करते हैं, उनके पास जो न्यूट्रिएंट्स आते हैं उसको वो कितना उपयोग में ला पाते हैं, उस पर डिपेंड करती है आपकी स्किन की क्वालिटी। और इसके अलावा आप पोल्यूशन से, धूप से, धूल मिट्टी से कितना एक्सपोज होते हैं उस पर भी डिपेंड करती है। उसके बाद जो डर्मिस है, जो सेकेंड लेयर है, वो एजिंग, जो ऊपर वाली लेयर है वो स्किन की एजिंग नहीं, जो जब सेकेंड लेयर डैमेज होने लगे तो स्किन की एजिंग फास्ट होती है, वो आपकी स्किन की एजिंग को डिटरमाइन करती है। ऊपर वाली लेयर को तो जो रब करके, फेशियल स्क्रब ये सब करके लोग हटा भी लेते हैं, पतली हो जाती है, तो ऊपर जो लेयर है वो चमकने लगती है। लेकिन अगर आपके अंदर की स्किन हेल्दी नहीं है तो वो आप थोड़ी देर के लिए तो आप दिखेंगे कि आप यंग हो गए, आपकी स्किन यंग हो गई है, लेकिन जो डर्मिस है वो वापस से उसको वैसा ही बना देगी। तो जो ब्यूटी का मेन हेल्थ का जो कंसर्न है वो बेसिकली डर्मिस को हेल्दी बनाने से। उसके बाद सबक्यूटेनियस टिश्यू होता है जिसको इंसुलेशन लेयर भी कहते हैं। इंसुलेशन लेयर क्यों? ये बॉडी के इंटरनल ऑर्गन और जो एक्सटर्नल टेम्परेचर होता है उसके बीच का बैरियर होता है। बॉडी के अंदर का एक टेम्परेचर होता है और बाहर एनवायरनमेंट का एक टेम्परेचर होता है। तो ये बेसिकली प्रोटीन और फैट का बना हुआ लेयर है जो एक्सटर्नल टेम्परेचर से आपके बॉडी के इंटरनल ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट करता है, तो इसको इंसुलेशन लेयर भी बोलते हैं। ठीक है। Then will go epidermis, कि ये इसको स्किन का बैरियर कहते हैं। स्किन तो आपकी डर्मिस है, जो एपिडर्मिस है वो स्किन के ऊपर का बैरियर है, बाहरी चीजों से बचाने के, बाहरी अटैक से बचाने के, बाहरी नुकसान से बचाने के लिए वो आपका खोल है, कवर है। इसमें भी कई तरह के लेयर्स होते हैं, जो जो स्ट्रैटम कॉर्नियम जिसको बोलते हैं, कॉर्नियम, ये मेन गार्ड होता है। ये सबसे ऊपर का जो लेयर होता है वो मेन गार्ड स्किन का। और इसमें क्या होता है, डेड लेयर्स के भी सेल होते हैं, जो नीचे से जो डेड लेयर्स होते हैं उसके भी सेल्स होते हैं। उसी को जब हम स्क्रब करते हैं, ये करते हैं, तो उसको हटाते हैं तो हमारी स्किन चमकदार दिखने लगती है। लेकिन वो डेड लेयर, जो डेड सेल्स का लेयर है वो फिर से बनता है, तो फिर से आपकी स्किन वैसी हो जाती है। धूप में गए उसकी वजह से जो सेल्स डेड हुए, पोल्यूशन की वजह से जो सेल डेड हुए या किसी और वजह से, तो उस पर वो भी लेयर होती है। और वही जब हम मसाज वसाज या फेशियल वगैरह करके जब वो हटाते हैं, या बहुत सारे ऐसे क्रीम होते हैं जो फेयरनेस देने का दावा करते हैं, वो बेसिकली आपके ऊपर से वो हल्का कर देते हैं, तो इससे आपको टेम्परेरी ग्लो तो मिलता है, लेकिन आप क्या करते हैं, अपना प्रोटेक्टिव लेयर हटाते हैं, तो इससे आपके डर्मिस को नुकसान पहुंचने के चांसेस रहते हैं। इसीलिए बोला जाता है कि इस तरह के जो ग्लो लाने के टेम्परेरी उपाय हैं वो ज्यादा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर वो आप ज्यादा करेंगे तो आपका जो डर्मिस है उसको नुकसान ज्यादा होगा, because आप अपने बैरियर को धीरे धीरे खत्म कर लेंगे। ठीक है, उसके बाद ट्रांसपेरेंट लेयर, उसके जस्ट नीचे एक ट्रांसपेरेंट लेयर होती है, prevents the penetration of water. तो स्किन की जो सबसे ऊपर वाली लेयर होती है उसमें, उसके सेल्स में एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड नहीं होता, लेकिन वो जब छिलता है, आप कहीं गिर जाते हैं, छिल जाता है, तो आपको गीला गीला ट्रांसपेरेंट सा एक लेयर दिखेगा। ये पेनिट्रेशन ऑफ वाटर को बॉडी में रोकता है, इलेक्ट्रोलाइट्स, केमिकल्स, और इसमें भी सेवरल लेयर्स होते हैं डेड सेल्स प्रोटेक्शन के लिए। जो सेल डेड होते हैं वो वहां पे रहते हैं बहुत टाइम तक, जब तक वो किसी भी तरीके से निकाले नहीं। उसके बाद ग्रैन्युलर लेयर है, ये दो से चार लेयर तक हो सकता है, और ये ग्रैन्युलर सेल्स होता है, और ये भी वाटरप्रूफ बैरियर है। बाहर की चीजें नहीं तो पता चला बारिश में भीगे, सारा पानी शरीर के अंदर घुस गया और अब पानी भर गया शरीर में, आप ये मोटे हो। अब वाटरप्रूफ होते हैं ना, ऊपर से शरीर सिर्फ गीला होता है, अंदर तो नहीं घुसता पानी। पता चला बारिश में कोई भीगा तो उसके पेट में पानी भर गया जी, लंग्स में पानी भर गया जी, ऐसा नहीं होता। तो ये वाटरप्रूफ लेयर होता है स्किन में। उसके बाद उसमें स्पिनस लेयर भी होता है। ये जो होता है ये बेसल सेल्स उससे बना होता है और ये न्यूट्रिएंट्स का ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है। स्किन के ऊपरी लेयर को ये न्यूट्रिएंट्स पहुंचाता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है इसका हेल्दी होना, स्पिनस लेयर का। ये न्यूट्रिएंट्स को ऊपर की तरफ ट्रांसफर, ट्रांसफर करता है। अब इसमें एक टर्म आप देख रहे होंगे बेसल सेल्स। कोई है बायो का स्टूडेंट जो एक्सप्लेन कर सकता है बेसल सेल्स को? रूबी भाटी ही हाथ उठाएंगे। नहीं, अच्छा वो तो केमिस्ट्री वाली है। किसी को है बासल सेल के बारे में आइडिया? नहीं है। किसी ने बेसल सेल कैंसर का नाम, नाम सुना है? जो बेसल सेल्स होते हैं वो बेसिकली जो आपकी एपिडर्मिस होती है, एपिडर्मिस के सबसे नीचे वाला लेयर, ये राउंड शेप सेल्स होते हैं जो आप फोटो में देख रहे हैं यहाँ पे। और स्किन में सबसे ज्यादा कैंसर इसी सेल्स के होते हैं। ये जो यहाँ पे आपको दिख रहा है ना, ये round shape, these are basal cells. ये जो बेसल सेल्स के नीचे एक बेसल सेल्स की पूरी लेयर होती है, और यहां पे ही जो आपके स्किन का ऊपर वाला लेयर है ना, जो बाहर दुनिया को दिखता है, ये बेसल सेल ही प्रोड्यूस करता है एपिडर्मिस।
बैसल सेल ही एपिडर्मिस को प्रोड्यूस करेगा। तो बैसल सेल का हेल्थ कितना इंपॉर्टेंट, अगर बैसल सेल हेल्दी ना हो तो वो एपिडर्मिस, जो एपिडर्मल सेल्स है उसको प्रोड्यूस नहीं करेगा या कम प्रोड्यूस करेगा, तो आपकी जो ऊपर की स्किन है उस पे एजिंग के इफेक्ट्स दिखने लगेंगे, वो डैमेज्ड होगी। तो बेसिकली जो हेल्थ जरूरी है वो बैसल सेल्स की है, क्योंकि नए सेल जो एपिडर्मिस में बनेंगे वो तभी बनेंगे जब वहां पे न्यूट्रिएंट्स पहुंचेंगे, और न्यूट्रिएंट्स पहुंचाएगा कौन? ऊपर की तरफ, वो पहुंचाया जाएगा बैसल सेल्स के द्वारा। वहां पे ही एपिडर्मिस का फॉर्मेशन, एपिडर्मल सेल्स का फॉर्मेशन होगा और वो उसके साथ वो ऊपर जाएंगे और न्यूट्रिएंट्स को कैरी करेंगे। तो जो एवरेज थिकनेस एपिडर्मिस की होती है वो 0.7 mm से 2 mm तक हो सकती है, और स्किन का जो मेटाबॉलिज्म साइकिल होता है वो 28 डेज का होता है। मतलब सेल्स का रीजनरेशन और सेल्स को ब्रेक डाउन होना, नए सेल्स बनना, एनर्जी मेटाबॉलिज्म के थ्रू आप जो खाते हैं उसको एनर्जी में कन्वर्ट करके और अपने रीजनरेशन का, अपने आप को बढ़ाने और रीजनरेशन की प्रक्रिया को पूरा करने का जो साइकिल एक सेल लेता है वो लगभग 28 डेज का। अब उसके नीचे आप एक लेयर जो यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं किया गया है वो, तो ये जो सारे लेयर्स होते हैं ये ट्रांसपेरेंट होते हैं, एकदम ट्रांसपेरेंट। ऐसा नहीं कि आप कांच की तरह पूरा ट्रांसपेरेंट है कि आपको अंदर की चीजें दिखेगी, ऐसा नहीं है, क्योंकि ऊपर का जो सबसे ऊपर का उससे ट्रांसपेरेंट सेल्स के ट्रांसपेरेंट लेयर होने के बावजूद इसमें बहुत सारे डेड सेल्स के लेयर भी होते हैं, तो इसकी वजह से आर पार दिखेगा तो नहीं। ऐसा तो पता चला कि वो एक आजकल वो मोबाइल आ रहा है ना जिसमें अंदर के सारे कल पुर्जे दिखते हैं, पता नहीं कौन सा मोबाइल है, नाम याद नहीं है। तो ऐसे आप स्किन के अंदर देखो ऐसा नहीं, ट्रांसपेरेंट होता है लेकिन उसमें डेड सेल के लेयर्स भी तो आर पार दिखता नहीं। लेकिन उन सब के नीचे एक लेयर होती है जिसको बोलते हैं मेलानिन। ये जो सेल होता है ये आपकी स्किन का कलर ऊपर से कैसा दिखेगा उसको डिटरमिन। आप बेसिकली जब डीप कट करते हैं ना किसी के स्किन को, तो ऊपर से इंसान का कलर जो भी हो अंदर कलर एक ही जैसा दिखता है। जब आप डीप कट करते हैं ऊपर का जो कलर होता है वो बेसिकली आपके मेलानिन का जो संख्या है वो कितनी मेलानिन सेल्स जो हैं, जितनी ज्यादा मेलानिन होगी उतना ज्यादा डार्क कलर टोन दिखेगा। तो वो जो लेयर होता है वो एपिडर्मिस के जस्ट नीचे बैठा हुआ रहता है, ये जो लेयर यहाँ पे आपको दिख रहा है, और वो आपके कलर टोन को डिसाइड करता है।
अब जो डर्मिस है आपका, वो जो डर्मिस है, जैसे मैंने बताया कि आपकी एजिंग, स्किन की एजिंग को डर्मिस डिटरमाइन करता है। वो कैसे करता है? तो डर्मिस की जो एवरेज थिकनेस थिकनेस है वो 0.4 mm से 2.4 mm तक हो सकती है और इसमें एक पेपिलरी लेयर होता है, ठीक है। ये जो पेपिलरी लेयर वो है जो स्किन के, जो स्किन का जो सबसे ऊपरी लेयर है उसमें नर्व्स एंड कैपिलरीज नहीं होती, वो उसके नीचे एपिडर्मिस में नहीं होती, वो डर्मिस में होती। यानी ब्लड सर्कुलेशन कहां तक होता है? ब्लड सर्कुलेशन होगा केवल डर्मिस तक। नर्व की एंडिंग्स टच करती है एपिडर्मिस, लेकिन जो ब्लड कैपिलरीज केवल डर्मिस तक होती है, तो ब्लड सर्कुलेशन डर्मिस तक होता है। और ये सेंसिटिव होता है, मतलब जब आपकी स्किन, आपके स्किन पे ऐसे टच करो तो टच फील होगा, क्योंकि ये एक सेंसरी ऑर्गन, लेकिन सेंसिटिव नहीं होता, सेंसिटिविटी नहीं फील होती। लेकिन अगर छिल जाए, वहां पे आप टच करते हो तो कैसे छनछना के लगता है। लोग अलग अलग लैंग्वेज में अलग अलग तरीके से उसको कोई बोलता है छनछना के लगता है, कोई बोलता है बड़बड़ा के लगता है, अलग अलग लैंग्वेज में अलग अलग तरह से बोलते हैं, आपके एरिया में जो भी बोलते हो, पर लगता है जहां पे छिल जाता है वहां पे अगर आप टच करते हो तो, तो that sensitivity is in dermis. मतलब कहीं पे अगर गिर गए, छिल गया, जल गया, कुछ डैमेज हुआ आपके आउटर स्किन में और वहां पे टच करने से बहुत तेज सेंसिटिविटी हो रही है, तो that means आपका एपिडर्मिस तो गया, now you are touching your dermis, right. तो वो जो है वो आपके स्किन की एजिंग को इंश्योर करता है कि होगी नहीं होगी, कैसी होगी। इसमें जो रेटिकुलर लेयर होता है वो कोलेजन फाइबर, ये पूरा का पूरा डर्मिस है ना, बहुत तरह के फाइबर से बना। वो उसमें जो रेटिकुलर लेयर होता है वो मेनली कोलेजन फाइबर का बना होता है। उसमें कोलेजन फाइबर के अलावा इलास्टिक फाइबर्स, जो स्किन की इलास्टिसिटी, बाहरी त्वचा जो है वो स्किन की इलास्टिसिटी नहीं डिसाइड करती। बाहरी त्वचा तो केवल कवर है, इलास्टिसिटी डिसाइड करता है डर्मिस। और उसके बाद रेटिकुलर फाइबर्स होते हैं उसमें। तो समझेंगे पहले कि कोलेजन फाइबर्स क्या होता है। कोलेजन की बात तो हम बहुत सारी करते रहते हैं जब हम आ, किसी भी तरह के स्किन के ट्रीटमेंट या जब भी घुटनों में कार्टिलेज डेवलप करना है, कुछ भी करना है, तो हम कोलेजन की बात करते हैं। तो कोलेजन फाइबर होता क्या है, कोई बताएगा? एनीवन? कौन कौन एंट्री करके सब बैठे हुए आप लोग पेन से आज पॉइंट्स लिख रहे हो, बना रहे हो?
ये जो हमारे स्किन के कनेक्टिव टिश्यूज होते हैं ना, उसको बनाते हैं, उसमें होते हैं ये कोलेजन फाइबर। यानी ये स्किन के जो खासतौर पे जो डर्मिस के जो टिश्यूज हैं उनको बांध के रखते हैं। अब इस कोलेजन फाइबर के इंपॉर्टेंस को समझिए, क्योंकि इस मशीन का जो सबसे अच्छा यूज है वो इसी पे डिपेंड करता है। कोलेजन फाइबर क्या करता है, ये स्किन के टिश्यूज को बांध के रखने के काम आता है। ये जो फाइबर स्किन में जो डर्मिस है वो आपकी बहुत सारे करोड़ों टिश्यूज से बनी हुई, तो वो टिश्यूज एक दूसरे के साथ बंधे रहे, वो काम करेगा कोलेजन फाइबर। अब अगर कोलेजन फाइबर कम होने लगे तो क्या होगा, वो जो डर्मिस है वो फैलना शुरू करेगा, क्योंकि उसके बीच का बंधन खत्म हो गया ना। अगर ये मान लीजिए ये तीन जो लेयर है, ये तीन फोन है, ये तीनों स्किन के एपिडर्मिस के वो है टिश्यूज है। अब इसको बांध के रखा हुआ है कोलेजन। अब अगर ये बंधन कमजोर होने लगे तो ये फैलना शुरू हो जाएगा। तो जब फैलना शुरू होगा तो क्या होगा, आपका चेहरे पे झुर्रियां पड़नी शुरू। तो बेसिकली कोलेजन फाइबर जब वीक होने लगता है और वो जो इलास्टिक फाइबर्स उसको फैलने की फैलने देते, इलास्टिक फाइबर का कोई भी चीज जब फैलती है, इलास्टिक का काम क्या है, इलास्टिक को आपने ऐसे फैलाया तो वापस से अपनी जगह पे आ जाता। तो जब कोलेजन फाइबर वीक होता है तो वो फैलने की कोशिश करता है, और जब इलास्टिक फाइबर्स उसको अपनी जगह पे वापस नहीं ला पाते, आपने स्किन को ऐसे खींचा तो ऑब्वियसली कोलेजन फाइबर फैल रहा है, लेकिन ऐसे ही तो नहीं रह गया ना उठा हुआ, या लटक के झूलने तो नहीं लग गया। तो बेसिकली जो इलास्टिक फाइबर है उसमें कोलेजन फाइबर्स के साथ, वो उसको वापस खींचता है। तो जब वो उसकी भी एजिंग हो जाती है, जब वो भी पुराना है कि यार कौन जाए, कौन इतनी मेहनत करे खींचने का, लटका हुआ लटका रहने दो। तो जैसे जैसे आपका कोलेजन फाइबर और इलास्टिक फाइबर उम्र के साथ साथ कमजोर होने लगता है, अपना फंक्शन वो ठीक से नहीं करता, तो आपकी स्किन में झुर्रियां पड़ना, स्किन का चेहरे के स्किन का लटकना, ये शुरू हो जाता है। तो इन दोनों का मजबूत होना इंपॉर्टेंट है। अब इसका जो कंपोजिशन है, ये तीन टाइप के जो फाइबर हैं, ये फाइब्रोब्लास्ट उससे पैदा होते हैं। अब उसको मेंटेन कैसे करती है बॉडी वो हम आगे समझेंगे, लेकिन उसके लिए आपको पहले समझना होगा कि इन सब चीजों को ठीक करने के लिए हमें जो ब्यूटी इंडस्ट्री में किस तरह से बेवकूफ, बेवकूफ क्या कह सकते हैं, मोस्टली यही प्रचलन में जो आसान है वो प्रचलन में, लेकिन एक तरह से बेवकूफ बनाना भी कह सकते हैं कि किस तरह से वो उसका जो ब्लैक ट्रुथ है, black technology in skin care industry.
जो बेसिकली आपको खूबसूरत तो बनाती है, लेकिन धीरे धीरे आपकी नेचुरल ब्यूटी आपसे छीन लेती है। तो ये टेक्नोलॉजी है तो स्किन को ब्यूटीफुल बनाने की, लेकिन या तो ये आपके एपिडर्मिस को डैमेज करना शुरू कर देती है, जो आपका प्रोटेक्टिव लेयर है। एपिडर्मिस अगर ना, एपिडर्मिस का काम क्या है? एपिडर्मिस का काम है आपके डर्मिस को बाहर के इफेक्ट से बचा, राइट? आप लोगों में से कितने लोगों ने कभी किसी पार्लर में या ब्यूटी सैलून में जाकर के डी टैन फेशियल कराया? कराते हैं ना डी टैन फेशियल? हाँ देखो, धरा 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 धरा। ये डी टैन फेशियल क्या होता है? टैनिंग के इफेक्ट को हटा। तो टैनिंग के इफेक्ट को क्या हटाते हैं? जो टैनिंग की वजह से जो चेहरा ऐसे डार्क सा हो गया है ना, उसको हटाते। तो बेसिकली हटाते क्या है? टैनिंग मतलब सनबर्न। बर्न क्या होता है आपका? आउटर स्किन, एपिडर्मिस। एपिडर्मिस जब बर्न हो जाता है तो वो डार्क दिखने लगता है चेहरा, कालापन आ जाता है चेहरे पे, उसको रगड़ के हटा देते हैं। कुछ केमिकल भी यूज होता है उसमें। तो आपने कभी कभार कराया तो ठीक है, लेकिन अगर आप इसको रेगुलर करना है तो क्या हटाया क्या जा रहा है? हटाया जा रहा है बेसिकली आपका प्रोटेक्टिव कवर। तो वो अगर बहुत पतला हो जाए तो उसका जो टैनिंग किसमें शुरू हो जाएगी फिर? आपके डर्मिस में। जब आपका एपिडर्मिस उस सनबर्न को नहीं टैकल कर पा रहा है तो आपका डर्मिस अफेक्ट होना शुरू। जिस पॉल्यूशन, जिस सनबर्न, जिस जिन चीजों से वो बचा रहा था आपके डर्मिस को, जो आपकी मेन स्किन है, वो सारी चीजें डर्मिस को नुकसान पहुंचाना शुरू। डर्मिस को नुकसान होगा तो क्या होगा? आपकी स्किन की एजिंग फास्ट हो जाएगी, आपकी स्किन जल्दी बुढ़ी होने लगेगी और बुढ़ापे वाले जितने साइंस एंड सिम्टम्स है सब अपीयर होने लगेंगे। ठीक है, तो एक तो वो किया जाता है कि आपके स्किन के प्रोटेक्टिव लेयर को ये ब्लैक टेक्नोलॉजी में खत्म किया जाता है। दूसरा, मसाज वसाज की वजह से भी वो सारा खत्म करने का तरीका है। बहुत तरह की थेरेपी होते हैं, LED light therapy, ultrasound therapy, ये सारी चीजें। और फ्री कुछ भी नहीं है। काफी ये जब ये सारे जो थेरेपी, ये सारे जो ट्रीटमेंट है, काफी कॉस्टली है ये सब। आप इसका कॉस्ट देख सकते हो कि कितना दिखाया गया है। तो आपसे पैसे लेकर के आपके स्किन को ही नुकसान पहुंचाया जा रहा है लॉन्ग टर्म में, लेकिन टेम्परेरीली आपको ब्यूटीफुल बना दिया जाता है, क्योंकि ऊपर से ऊपर वाली लेयर हटा दी तो नीचे वाली लेयर तो चमकदार है ही, उसको थोड़ी ना कुछ हुआ है।
तो बेसिकली जो Cilvaris है ये इसी का जवाब कि जो ब्यूटी आप पा रहे हैं स्किन की एक्सटर्नल ब्यूटी, वो नेचुरल तरीके जो एजिंग है उसको रिवर्स करे, जो आपके स्किन पे एजिंग का इफेक्ट हुआ है उसको रिवर्स करे, और उसको रिवर्स करके जो आप टेम्परेरी और आर्टिफिशियली जो आपके स्किन के टेक्सचर को, स्किन की क्वालिटी को नुकसान पहुंचा रही है, उसको नेचुरल तरीके से, नेचुरल तरीका क्या हुआ, नेचुरल तरीका क्या होता है, जो तरीका प्रकृति ने बनाया। तो प्रकृति का बनाया हुआ तरीका क्या है? प्रकृति का बनाया हुआ तरीका है कि भैया तुम्हारे स्किन में sales मरेंगे।
Done by by government.
प्रकृति का बनाया हुआ तरीका है कि भैया तुम्हारे स्किन के सेल्स मरेंगे, मरने का चाहे जो भी रीजन हो, उम्र की वजह से दिन बीत रहे हैं मर रहे हैं, या पोल्यूशन की वजह से मर रहे हैं, धूप की वजह से मर रहे हैं, जिस चीज की वजह से, तो उतने ही सेल नए बनने चाहिए। तो स्किन हमेशा रिपेयर होती रहेगी, डर्मिस हमेशा फाइन रहेगा, उसमें जितने भी फाइबर्स हैं, तीनों तरह के फाइबर के लेयर्स हैं वो फाइन रहेंगे, तो आपको एजिंग के साइंस एंड सिम्टम्स नहीं आएंगे, क्योंकि ageing is decided by dermis. तो बेसिकली आपके डर्मिस को हेल्दी रखना, ये है नेचुरल तरीका। लेकिन ये होता नहीं, क्यों नहीं होता है? तो उसके तीन कारण, जो नहीं होने के तीन कारण। पहला, तो जितना आपके बॉडी की नेचुरल कैपेसिटी है डर्मिस के सेल्स, वो जो फाइबर सेल्स हैं उसमें, वो बनाने के, डर्मिस को रिपेयर करने के, जितना आपकी बॉडी की नेचुरल कैपेसिटी है, नुकसान पहुंचाने वाले फैक्टर्स उससे बढ़ गए। पॉल्यूशन बढ़ गया है, यूवी रेज बढ़ गए क्योंकि हमारी ओजोन लेयर खत्म हो रही है, ओजोन लेयर को हार्म हुआ है, तो यूवी रेज का जो अत्याचार है हमारे स्किन पे वो बढ़ गया है, अल्ट्रावायलेट रेज का, तो सनबर्न, टैनिंग, इस सब के इफेक्ट बढ़ने लगे हैं हमारे शरीर पे। पॉल्यूशन बढ़ गया है। पहले पॉल्यूशन का मतलब पसीना, धूल और मिट्टी, लेकिन अब पॉल्यूशन का मतलब है तरह तरह के वायुमंडल में पाए जाने वाले केमिकल। गाड़ियों से धुआं निकलता है तो उसमें लेड जैसे हार्मफुल केमिकल भी होते हैं, और भी पता नहीं क्या क्या जहरीले चीजें होती हैं, वो हो गया है। स्ट्रेस और एंजाइटी का इश्यू है, नींद प्रॉपर नहीं मिलती है जिसकी वजह से रिपेयर अफेक्ट होता है। तो ये जो सारी चीजें हैं वो बढ़ गई हैं, और न्यूट्रिएंट का, हमारे शरीर को न्यूट्रिएंट की जो सप्लाई है और न्यूट्रिएंट का जो बॉडी में एब्जॉर्प्शन है वो दोनों डिप्लीट हुआ है। सप्लाई हमारे हाथ में नहीं है क्योंकि हम खुद खेती नहीं करते, लेकिन हमारे लाइफस्टाइल ने, हमारे खान पान ने हमारे डाइजेशन की ऐसी बैंड बजाई है कि न्यूट्रिशन का जो एब्जॉर्प्शन है वो डिप्लीट हो गया है। तो ये दूसरा रीजन हुआ। एक तो खाने में न्यूट्रिशन है नहीं, जो भी है वो हमारी बॉडी एब्जॉर्ब नहीं कर, मतलब एक कहावत है ना, एक तो करेला दूजा नीम चढ़ा।
एक तो खाने में न्यूट्रिशन है नहीं, और जो भी है वो हमारी बॉडी एब्जॉर्ब नहीं कर पाती। अगर किसी तरह से थोड़ा बहुत एब्जॉर्ब भी कर लिया तो हमारी लाइफस्टाइल, सीडेंटरी लाइफस्टाइल, जिसकी वजह से ब्लड सर्कुलेशन इतना अच्छा नहीं है कि डर्मिस तक न्यूट्रिएंट्स पहुँच सके, क्योंकि जो डर्मिस के जो सेल्स होते हैं ना, वो न्यूट्रिएंट के रेसिपिएंट में लास्ट पायदान पे खड़े, सबसे आखिर में जो बचेगा उन तक पहुँचे। डर्मिस और जो आपके स्कैल्प है वो भी स्किन ही है। क्यों? क्योंकि सबसे बाहर है और चेहरे का स्किन तो सबसे ऊपर है। तो ये सारे फैक्टर मिला करके हमें मजबूर करते हैं कि हम कुछ ऐसा करें जिससे हमारी डर्मिस खासतौर पे वो हमेशा जवान रहे। तो जवान रहे तो क्या चाहिए उसको? दो चीजें करनी। एक तो न्यूट्रिशन की सप्लाई प्रॉपर करनी पड़ेगी। उसके लिए क्या करना पड़ेगा? न्यूट्रिशन की सप्लाई, तो आपका जो सोर्स है न्यूट्रिशन का वो अच्छा होना चाहिए। अगर खाने से नहीं मिल पा रहा तो जो जरूरी सप्लीमेंट्स हैं वो लीजिए। और स्किन के लिए जो प्रोटीन चाहिए, विटामिन ई चाहिए, कुछ अमाइनो एसिड्स चाहिए, ओमेगा थ्री चाहिए, तो वो सब आपके डाइट में होना चाहिए भरपूर, नहीं तो आप सप्लीमेंट के तौर पे लीजिए। दूसरा, आपका डाइजेशन अच्छा होना चाहिए। और तीसरा, जो इंट्रासेलुलर ब्लड फ्लो है आपके चेहरे के सेल में, जो कैपिलरीज हैं, आपका चेहरे के स्किन में जो डर्मिस का जो लेयर है उसके अंदर का जो माइक्रो सर्कुलेशन है वो इनहेंस होना चाहिए, और जो रिपेयर की प्रक्रिया है वो स्पीड अप होनी चाहिए। तो ये दोनों जो काम है, ये दोनों काम करने का जिम्मेदारी कौन लेगा? Cilvaris. और फिर आपकी स्किन नेचुरल ब्यूटी की को रीगेन करना शुरू करे। अभी तक जो हो गया वो हो गया, उसको रिवर्स करेगी और नेचुरल ब्यूटी को रीगेन करना शुरू। किस चीज को रीगेन करना शुरू करेगी? नेचुरल ब्यूटी को रीगेन करना शुरू। नेचुरल ब्यूटी क्या है आपकी? जब आप छोटे बच्चे थे तो जो आपकी जैसी स्किन थी, या आपके शरीर का वो हिस्सा देखिए जो मोस्टली कवर्ड रहता है, वहाँ के स्किन की क्वालिटी कैसी है?
वो आपकी नेचुरल ब्यूटी है, ये आपकी डिस्ट्रॉयड ब्यूटी है। तो आपको नेचुरल ब्यूटी रीगेन करने में ये हेल्प करेगा। कैसे करेगा इसके बारे में बात करते हैं। ये इसके लिए इस्तेमाल करता है, इसमें तीन तरह की टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल किया गया। एक तो रेडियो फ्रीक्वेंसी टेक्नोलॉजी है। अब रेडियो फ्रीक्वेंसी टेक्नोलॉजी क्या है? तो रेडियो फ्रीक्वेंसी भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ही है जो एक्यूलाइफ में इस्तेमाल होता है। डिफरेंट वेवलेंथ पे इसमें इस्तेमाल किया गया है, लेकिन रेडियो फ्रीक्वेंसी भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ही है। रेडियो फ्रीक्वेंसी टेक्नोलॉजी है, इसके ऊपर रिसर्च पेपर आप चाहे तो डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, एफडीए के वेबसाइट पे है। आप एफडीए का वेबसाइट खोलिए, उसमें सर्च का बार आता है, उसमें आप radio frequency technology for skin डालिए, आपको आ जाएगा। जिसको एफडीए ने अप्रूव किया है वो आप पढ़ सकते हैं। इतनी ज्ञान की जरूरत अगर आपको हो तो, मुझे नहीं लगी, मैंने नहीं पढ़ा पूरा, देखा मैंने लेकिन पूरा पढ़ा नहीं क्योंकि बहुत लंबा है। काम उनका है अप्रूवल देना किसी टेक्नोलॉजी को, एफडीए ने अप्रूव किया है और एफडीए का अप्रूवल देने का जो प्रोसेस है वो इतना ज्यादा अच्छा है कि एफडीए ने किसी चीज को अप्रूव किया है तो मैं उस पर भरोसा करता हूं। तो ये जो टेक्नोलॉजी है, अब आप लोग बोलेंगे ये डिवाइस अप्रूव्ड है क्या? नहीं, एफडीए केवल डिवाइसेस को अप्रूवल नहीं देता, डिवाइस अप्रूव्ड है कि नहीं वो आप बाद में देख लेंगे, लेकिन एफडीए अप्रूवल देता है टेक्नोलॉजीज को। तो टेक्नोलॉजी ये अप्रूव्ड है और किसी टेक्नोलॉजी के ऊपर अगर कोई प्रोडक्ट टीएंस बनाएगा तो जो, जो टीएंस की लेगेसी है उस पर मुझे भरोसा है कि वो बेस्ट ही बनाएगा। यानी इस टेक्नोलॉजी के ऊपर हो सकता है मार्केट में और भी डिवाइसेस हों, और भी कंपनीज बनाती हों, बट इससे बेहतर वो नहीं होगी बिना देखे हुए कह सकते, ये दावा कर सकते कि इससे बेहतर तो वो नहीं, इसके जैसी हो सकती है या इससे बुरी हो सकती है। क्योंकि मैं टीएंस का जो क्या के प्रोडक्ट्स का जो मेरा ये साढ़े आठ साल का एक्सपीरियंस है, और आप लोगों ने देखा अभी मैंने जो सबसे इससे पहले जो लेटेस्ट प्रोडक्ट हमारा वो आया वर्जिन कोकोनट ऑयल, उसको भी मैंने ऐसे ही नहीं भरोसा कि आपने देखा मैंने दो अलग अलग ब्रांड भी मार्केट से मंगाए। उससे पहले क्रीम, क्रीम का भी मैंने पूरा रिसर्च करके आप लोगों को प्राइस वगैरह कंपैरिजन करके दिया था। तो ऐसा नहीं है कि मैं टीएंस को प्रमोट कर रहा हूं या मैं टीएंस में काम कर रहा हूं तो अंधों की तरह मान लेता हूं। मैं टीएंस लवर हूं लेकिन अंधभक्त मैं किसी का नहीं। मैं हमारी अपनी खोपड़िया जो कहती है उसी को सुनते हैं। तो ये जो मैंने वर्जिन कोकोनट ऑयल के ऊपर किया, वर्जिन कोकोनट ऑयल के ऊपर किया तो मैंने अलग अलग दो ब्रांड के मंगाए, उनसे कंपेयर किया, ये वाकई में बेहतर तो अभी तक मैं ये ऑलमोस्ट हर प्रोडक्ट के साथ कर चुका हूं और इसके साथ भी करूंगा। थ्योरी तो मैंने पढ़ी, तीन चार ब्रांड के मुझे मिले, इंडिया में नहीं कोई बनाता कोई ढंग का ब्रांड, लेकिन यूरोपियन कंट्रीज में दो तीन और ब्रांड हैं जो इस तरह का डिवाइस, सेम नहीं, कुछ features अलग हैं बट बनाते हैं। एक इससे थोड़ा महंगा था, एक इससे सस्ता था। वो दोनों का थ्योरी मैंने पढ़ा, लेकिन theoretically it is best, better than them. अपने से जो इससे जो महंगा है उससे भी बेहतर। प्रैक्टिकली अब देखेंगे अगर मिल पाता है इंडिया में तो मैं कंपेयर तो जरूर करूंगा, लेकिन अभी तक लगभग 30-35 प्रोडक्ट्स का मैं कंपैरिजन कर चुका हूं मार्केट में मिलने वाले दूसरे फेमस ब्रांड्स के साथ, and every time Tiens has proven its कि इट इज बेस्ट। तो मैं आंख बंद करके दावा कर सकता हूं, ये जो मैं कंपेयर करता हूं वो दूसरों को दिखाने, मुझे तो भरोसा होता है तभी तो मैं आंख बंद करके मंगा लेता हूं कि मुझे भरोसा होता है कि ये फेल नहीं हो। अगर मुझे एक परसेंट भी डाउट होगा कि ये फेल हो सकता है तो मैं दूसरे ब्रांड के साथ क्यों करूंगा कंपेयर और क्यों डालूंगा उसकी वीडियो। आपने देखा होगा मैंने बहुत सारे के प्रोडक्ट्स के कंपैरिजन वीडियो, और आप लोग भी करते रहते हैं, और कुछ नहीं तो कम से कम सैनिटरी नैपकिन के बारे में तो आप करते ही हैं कंपेरो वीडियो या कंपेरो डेमो। खैर अब उसमें भटकते नहीं है, आगे बढ़ते हैं। 2002 में रेडियो फ्रीक्वेंसी टेक्नोलॉजी को यूएसएफडीए ने अप्रूवल दे दिया और इसकी ऑफिशियल एंट्री हो गई स्किन केयर और ब्यूटी के फील्ड में। तब से लेकर के बहुत तेजी से इसने पॉपुलैरिटी हासिल की है domestically and internationally. Domestically means China, क्योंकि इसका जो डिजाइन कॉन्सेप्ट डेवलप हुआ वो चाइना में डेवलप हुआ। डोमेस्टिकली एंड इंटरनेशनली मतलब पूरी दुनिया में, और अभी सबसे ज्यादा ये हिट हो गया है European countries. Numerous studies have documented the efficacy of RF technology in reducing wrinkles. बहुत सारे स्टडीज हैं जिसमें ये पाया गया है कि आरएफ टेक्नोलॉजी से रिंकल्स रिड्यूस होते हैं, स्किन की लैक्सिटी बढ़ती है और एजिंग घटती है। और इसके अलावा सॉरी स्किन की इलास्टिसिटी बढ़ती है, लैक्सिटी घटती है, and enhancing overall skin texture. Skin का जो टेक्सचर है, मतलब टेक्सचर मतलब छूने से जो आपको महसूस होता है, उसको बेहतर बनाता है। Its transformative effects are achieved through the reshaping and tightening of the deeper layers of the skin. तो ये आपके स्किन के जो डीपर लेयर है, मतलब जो आपका एजिंग वाला लेयर है, मतलब जो डर्मिस है, उसकी टाइटनिंग करता है और उसको रीशेप करता है, उसको रिपेयर करता है, उसके द्वारा ये अचीव करता है। इसके अलावा और क्या करता है ये? सबसे पहले रेडियो फ्रीक्वेंसी टेक्नोलॉजी को थोड़ा और समझे कि रेडियो फ्रीक्वेंसी क्या है। Radio frequency facial rejuvenation such as wrinkle removal is also called radio lift. तो इसके थ्रू जो आप स्किन लिफ्ट अप लिफ्टिंग कहते हैं ना, लिफ्टिंग मतलब लिफ्टिंग क्या है, ऐसे लटक गया उसको उठा लिया, वर्ड मीनिंग वही हुआ, बट बेसिकली जो रिंकल, झुर्रियों, झुर्रियाँ लटकती है ना, तो झुर्रियों को उठाना, उठाने का मतलब झुर्रियों को खत्म करना, रिंकल रिमूवल, रिंकल्स को हटाना। तो वो जो काम होता है, जैसे कपड़े को प्रेस करते हैं हम, रिंकल्स हटाते हैं, लेकिन चेहरे के ऊपर आयरन तो नहीं चला सकते, प्रेस नहीं कर सकते। तो वो जो चीज है उसको रेडियो फ्रीक्वेंसी के थ्रू किया जाता है, जो कहलाता है रेडियो लिफ्ट या थर्मेज, थर्मल इफेक्ट से। थर्मल, अब रेडियो फ्रीक्वेंसी में थर्मल इफेक्ट कहाँ से आ गया भाई, थर्मेज कहाँ से आ गया? तो ये जो रेडियो फ्रीक्वेंसी है आरएफ, ये एक तरह का करंट, ये high frequency alternating alternating electromagnetic wave, उच्च आवृत्ति। हाई फ्रीक्वेंसी मतलब बहुत तेज करंट नहीं है, आवृत्ति मतलब अल्टरनेटिंग करंट होता है ना, अल्टरनेट मतलब कितनी तेजी से वो अल्टरनेट हो रहा है। उच्च आवृत्ति का एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का ही एक टाइप है। Thermal effects of radio frequency, अब आता है थर्मल इफेक्ट। रेडियो फ्रीक्वेंसी जो है वो थर्मल इफेक्ट मतलब टेम्परेचर इफेक्ट भी पैदा करता है। The radio waves emitted by radio frequency, जो भी रेडियो फ्रीक्वेंसी डिवाइस है उससे जो रेडियो वेव्स पैदा होते हैं वो आपके सबक्यूटेनियस टिश्यूज तक एंटर करते हैं। मतलब जो सबसे बेस लेयर है स्किन की, जिसमें फैट और प्रोटीन दोनों होता है, वहाँ तक ये पहुँचते हैं। और वहाँ तक पहुँचने में इनको रेसिस्टेंस का सामना करना पड़ता है, क्योंकि स्किन की दो लेयर को ये पार कर रहे हैं क्यूटेन, सबक्यूटेनियस वहाँ तक पहुँचने के लिए। तो जो वो रेसिस्टेंस है उसकी वजह से हीट जनरेट होता है। That is, that produces thermal effects. तो वही कह रहा है, the radio waves emitted by the radio frequency enter the subcutaneous tissues and move with the natural resistance of the subcutaneous tissues, causing a columnar heating effect in the deep layer of the skin. आपके deep layer of the skin में एक हीटिंग इफेक्ट पैदा हो, ये डुअल इफेक्ट पैदा करता है। डुअल इफेक्ट मतलब दोहरा प्रभाव। कैसे? The principle is that the collagen fibers in the dermis will immediately shrink. जब 55 से 65 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर ये वहाँ पे कर देता है, तो जब आप, इसका मतलब क्या हुआ कि जब आप इस डिवाइस की थेरेपी ले रहे होंगे तो आपको टेम्परेचर महसूस हो, तो घबराना नहीं है कि मेरी स्किन जलने लगी है, इतना ज्यादा भी नहीं होगा कि कोई परेशानी हो, लेकिन टेम्परेचर महसूस हो, ठीक है। तो ये जो कोलेजन के जो फाइबर्स हैं, जिसके बारे में मैंने बताया कि जिसको काम है कि डर्मिस के टिश्यूज को बाँध के रखने का, जो स्किन के टिश्यूज हैं उसको बाँध करने का, तो कोलेजन फाइबर श्रिंक करेंगे, सिकुड़ जाएगा।
आपने देखा होगा कि कोई भी चीज फाइबर, जैसे प्लास्टिक वाली कोई चीज जलाते हो ना तो आपको सिकुड़ के छोटी होने लगती है ना, तो टेम्प तो वो तो जल जाती है, लेकिन टेम्परेचर अगर आप दोगे तो कोई भी चीज जिसमें फाइबर्स है, फाइबर्स का टेम्परेचर के प्रति रिस्पॉन्स ये होता है कि वो श्रिंक करते हैं, वो अपने साइज को घटाते हैं। तो जब कोलेजन श्रिंक करेगा तो स्किन की टाइटनिंग होगी, अंदर से कोलेजन खींचेगा, आपका जो डर्मिस है वो श्रिंक करेगा, ये तो डर्मिस के ऊपर ही चढ़ाया हुआ है, तो ये अपने आप शेप में आ जाएगा, रिंकल्स गायब हो जाएंगे, गायब होने शुरू हो जाएंगे, एक ही दिन में नहीं गायब हो जाएंगे। The collagen will shrink immediately and it will also stimulate the dermis to secrete more new collagen. तो जब कोलेजन श्रिंक करना शुरू करेगा तो डर्मिस क्या सोचेगा, भैया कोलेजन को कुछ हो रहा है, वो ज्यादा सिक्रीट करेगा, ज्यादा कोलेजन प्रोड्यूस करेगा, जिसकी वजह से कोलेजन बढ़ेगा, यानी वो जो बंधन है वो मजबूत हो, ये बंधन स्किनों का बंधन मजबूत हो। Fibers regenerate to support the skin's scaffolding again. तो ये जो फाइबर्स हैं रीजनरेट होते रहेंगे और आपकी स्किन का जो टाइटनेस है वो होल्ड करेगा। ऐसा नहीं कि बस टेम्परेचर खत्म होते फिर से कोलेजन फैल गया और बात खत्म। पुराना कोलेजन तो श्रिंक हुआ, रिंकल्स को हटाया, नया कोलेजन जनरेट हुआ, नया कोलेजन की तुरंत तो एजिंग नहीं हो जाएगी, तो वो उसको होल्ड करेगा। यानी जो रिंकल गया है वो टेम्परेरीली नहीं जाएगा। जो रिंकल्स फाइन लाइंस खत्म होने शुरू हो जाएंगे वो खत्म ही रहेंगे। ये नहीं कि आज थेरेपी लिया तो रिंकल्स गायब हो गए, फिर शाम तक घूम घाम के आए तो रिंकल्स फिर से आ गए। नॉर्मल मेकअप की तरह ये नहीं, क्योंकि जो पुराने कोलेजन है वो टेम्परेचर पे श्रिंक करेंगे। एजिंग किसकी हुई थी? पुराने कोलेजन की हुई थी। नए जो कोलेजन प्रोड्यूस करेगा डर्मिस, उसकी तो एजिंग नहीं हुई है, तो वो बांध के रख लेगा। तो टेम्परेचर इफेक्ट खत्म होने के बाद श्रिंक हुआ कोलेजन ने अगर फैलने की कोशिश की भी तो वो उसको फैलने नहीं देगा, यानी दोबारा से रिंकल्स नहीं आए। ठीक है। Application of micro current in face. तो ये एक माइक्रो करंट, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, तो ये एक तरह का करंट है। करंट मतलब पड़ा, करंट का मतलब बिजली करंट ही हो ऐसा जरूरी नहीं है कि कोई डरना शुरू करे बाप रे करंट लगेगा, नहीं। करंट का मतलब होता है फ्लो, प्रवाह। Micro current also known as myoelectric current can gently penetrate the skin tissue. ये स्किन के टिश्यूज को पेनिट्रेट कर सकता है, टिश्यूज को पेनिट्रेट करके अंदर जा सकता है। अब टिश्यूज के अंदर जाएगा तो क्या करेगा? चाय पानी करेगा। Reach the bottom of the muscles, आपके मसल्स के बॉटम तक पहुंचेगा।
Effectively stimulate the muscles and nerve endings. तो नर्व की जो एंडिंग है उसको और मसल्स को स्टिमुलेट करेगा। उससे क्या होगा, ये इनवॉलंटरीली कॉन्ट्रैक्ट, फैलना सिकुड़ना फैलना सिकुड़ना शुरू, वो एक्सरसाइज शुरू हो जाएगी, मसल एक्टिविटी और टेंशन बढ़ने लगेगी। टेंशन मतलब मसल्स की जो स्ट्रेंथ है वो बढ़ने लगेगी, तो जिसकी वजह से मसल्स का वाइटैलिटी बढ़ेगा। मसल्स की वाइटैलिटी बढ़ेगी तो क्या होगा, आपका जो फेशियल शेप है ना वो पतला और स्लिम जो वी शेप आता है वो आना शुरू हो जाएगा। और उसके अलावा आप जो एडिमा है, जो सूजन जैसी दिखती है फेस पे, वो कम होने लगेगी। और जो कॉन्टोर लाइंस है ना, जहां जहां पे जैसे इधर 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 इस एरिया में जो कॉन्टोर लाइंस हैं वो गायब होने लगे। अब तीसरा, इसमें अल्ट्रासाउंड भी है। वो क्या करता है, the ultrasonic frequency of beauty instruments is mostly thousand to twelve thousand kilohertz या इससे ज्यादा। तो मैकेनिकल वाइब्रेशन it produces एक बहुत हल्का, बहुत माइन्यूट वाइब्रेशन भी ये पैदा करता है, जिसकी वजह से अल्ट्रासोनिक वेव्स पैदा होते हैं। It produces a sub, uh, massage effect on the cell membrane and causes the movement of the cytoplasm. Cytoplasm जो सेल मेम्ब्रेन है उसके अंदर जो साइटोप्लाज्म है एक पार्ट, उसका, उसको वाइब्रेशन करके उसमें जो मूवमेंट है वो पैदा करता है, और थर्मल इफेक्ट तो होता ही है। तो the skin in contact with the vocal head spreads to the surroundings, promoting the expansion of blood vessels. तो आपके डर्मिस में जो ब्लड वेसल्स हैं वो फैलना शुरू हो जाते हैं। ब्लड वेसल फैलते ही मेटाबॉलिज्म बढ़ता है और आपका जो स्किन में यानी डर्मिस में जो माइक्रो सर्कुलेशन है ब्लड का वो अच्छे से होने लगता है, क्योंकि पोल्यूशन या वो सिकुड़ गया या उसमें कोई ब्लॉकेज आ गया, फैट जमा हो गया, कुछ भी हो गया, तो उसकी वजह से लिम्फ यानी वाटर, लसिका और ब्लड का सर्कुलेशन फेस फेशियल टिश्यूज में इतना अच्छा नहीं रहता। लेकिन जब हम उस पर अल्ट्रासोनिक वेव्स का, अल्ट्रासोनिक फ्रीक्वेंसी का थेरेपी करते हैं तो वो उसको वाइब्रेशन देता है, तो जो क्लॉट, कुछ भी क्लॉटिंग है या कुछ वाइब्रेशन से वो हटता है, और जो हीट इफेक्ट है उससे वो जो आपका ब्लड वेसल्स हैं वो फैलते हैं, तो जिसकी वजह से ये दोनों इफेक्ट आते हैं। इसमें क्या क्या होगा, सेल का मेटाबॉलिज्म बढ़ेगा। मेटाबॉलिज्म कैसे बढ़ेगा, क्योंकि सेल्स तक ब्लड पहुंचेंगे, ब्लड पहुंचेगा तो न्यूट्रिएंट्स पहुंचेगा, तो न्यूट्रिएंट पहुंचेगा तो एनर्जी मेटाबॉलिज्म होगी, वो मेटाबॉलिज्म बढ़ेगा। इंप्रूव सेल की वाइटैलिटी, वाइटैलिटी मतलब जब आप किसी मुसीबत में पड़े हो और आपको कोई साथ देने वाला ना, तो आपकी भी हिम्मत जवाब देने लगती है। मान लीजिए आप कहीं जा रहे हो और आपको दो बंदों ने घेर लिया, भाई सारा सामान लाओ, रास्ते में अंधेरे में कहीं जा रहे हो, दो बंदों ने घेर लिया है, सारा सामान, पर्स निकालो, घड़ी निकालो, मोबाइल दो, लूटने के इरादे से, और तभी आपके पीछे से दो दोस्त आ गए, है क्या हुआ क्या हुआ, तो आपकी भी हिम्मत बढ़ जाएगी ना, आप भी चौड़े शेर हो जाओगे। जीने की, आगे बढ़ने की, लड़ने की जो क्षमता, इच्छा है वो बढ़ जाएगी। तो जैसे ही मेटाबॉलिज्म इंप्रूव होता है, यानी खाना बनना शुरू हो गया, ताकत आ गई सेल्स में, तो उनकी वाइटैलिटी ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है। यानी वाइटैलिटी क्या है? जीने की और ग्रो करने की क्षमता। तो जीने की और ग्रो करने की क्षमता बढ़ती है किसकी? आपके डर्मिस के सेल्स, स्किन के सेल्स और टिश्यूज की। उसके बाद इंक्रीज सेल मेम्ब्रेन परमिएबिलिटी, उसके अंदर से फ्लो को इंप्रूव करता है, जिससे ब्लड और लिम्फ का सर्कुलेशन बढ़ जाता है। परमिएबल मतलब उसके आर पार होने की जो क्षमता है ना, हवा, ऑक्सीजन अंदर जाएगा अच्छे से। अब इसमें एक और चीज है, वो है एलईडी लाइट। ये वाइब्रेशन इफेक्ट थोड़ा सा, और एलईडी जो रेड लाइट है उसका इफेक्ट तो आपको हेड केयर मसाजर भी देता है, लेकिन ये थोड़ा इसमें वाइब्रेशन के साथ हीट भी है, रेडियो फ्रीक्वेंसी भी है। इसमें टोटल तीन चीजें तो हो गई। अब चौथी चीज एलईडी लाइट। एलईडी लाइट क्या है? Narrow band LED light source is used to emit light that does not produce high heat. ये जो लाइट है वो हाई हीट नहीं पैदा करती या स्किन को जलाएगी। इसमें दो तरह के लाइट यूज हुए हैं, red colour and blue colour. जो रेड है वो 635 न्यूटोमीटर की है, 635 एनएम का रेड लाइट, और 470 NM blue light. It converts light energy into intracellular energy. Cells के अंदर, क्योंकि ट्रांसपेरेंट है लेयर्स, सेल्स के अंदर एंटर करेगा और इंट्रासेलुलर एनर्जी को ये इनहेंस करेगा और सेल्स के ग्रोथ प्रोसेस और साइकिल को ये बढ़ा। सेल्स का ग्रोथ होगा, सेल्स जल्दी से बड़े होंगे, टूटेंगे, सेल डिवीजन होगा और नए सेल्स बनेंगे। उससे क्या होगा? स्किन में नए सेल्स तेजी से बनेंगे तो स्किन की रिपेयर शुरू होगी, स्किन में सेलुलर एक्टिविटी बढ़ जाएगी और सेलुलर रिपेयर शुरू हो जाएगा। तो ये रेड लाइट कैसे काम करता है? ये एक बायोएक्टिव लाइट है जो सेल की एक्टिविटी को बढ़ाता है, मेटाबॉलिज्म को प्रमोट करता है और जो स्किन का कलरोसिस और डलनेस है एकदम जीवंत बना देता है, रिजुविनेट करता है स्किन को। स्किन रिजुविनेशन में ये हेल्प करता है। उसके अलावा जो ये ब्लू लाइट है, ये ब्लू लाइट क्या करेगा?
ये matching the light absorption peak of porphyrin, a metabolite of acne. It can cause the death of Propionibacterium acnes and thereby clear acne from the, चाहिए एक्ने को ठीक करने मतलब एक तरह का खास बैक्टीरिया है जो पीक ऑफ पोरफिरिन को डिस्ट्रॉय करता है, या यानी या जो पोर्स है जिसमें एक्ने बैक्टीरिया की वजह से जो एक्ने होता है वो उस बैक्टीरिया को किल करेगा और एक्ने जो हुआ है आपको एक्ने को रिड्यूस करना शुरू। ये जो ब्लू लाइट्स की वजह से, यानी जिन लोगों को एक्ने है वो भी इसको इस्तेमाल कर सकते। ये तो हो गया इसका working principle. अब ये है पार्ट फोर कि इसको इस्तेमाल कैसे करना। तो इस्तेमाल कैसे करना है आप लोगों को प्रैक्टिकली बाद में सीखना है या इस्तेमाल करने का जो थ्योरी है वो आज पढ़ लें क्योंकि टाइम भी बहुत हो गया। तो shall we cover it in second part और we shall continue it. Ji ma'am बताओ,
सर अगर ये इतनी अच्छे तरीके से वर्क करेगा लेकिन महँगा भी तो उतना ही पड़ेगा फिर।
अच्छी चीज सस्ती क्यों होनी चाहिए?
लोग खरीदेंगे भी क्यों इतना महँगा?
जिसको खरीदना होगा तो वो तो खरीदेगा। एक टाइम के मेकअप पे एक शादी में जाने के लिए लोग पंद्रह पंद्रह हजार खर्च कर देते हैं, ये तो लाइफ टाइम के लिए हो जाएगा।
हम्म, सर सर और बाकी कल करा देना सेशन, हमारी लड़की उठ गई है सर।
तो ये जो इसका जो सेशन का जो बाकी हिस्सा है वो हम कवर करेंगे इसके सेकंड पार्ट में, जिसमें हम कवर करेंगे क्या क्या वो मैं बता देता हूँ। उसमें हम सेवर कवर करेंगे जिसके जो चारों features हैं उसको कैसे कैसे इस्तेमाल करना है। और इसमें आपके स्क्रीन, स्क्रीन पे सामने दिख रहा होगा कि जो वी फेस है वो इंस्टेंटली पंद्रह मिनट में अपीयर होता है। मतलब आपका फेस जो है ऐसे लिफ्टिंग होगी और ये वी शेप आ जाएगा, वो पंद्रह मिनट में दिखना शुरू हो जाएगा। फाइन लाइंस को रिड्यूस करेगा, refined and pointed chin, V shape jaw line, three dimensional apple muscles. तो ये चीज पंद्रह मिनट में आप देख सकते हैं। तो ये कैसे होगा, उसको कैसे करना है, वो रिजुविनेट, रीशेप, रिवाइटलाइज और रिफाइन, ये चार चीजें, ये बेसिकली ये चार इफेक्ट देगा, रिजुविनेट, रीशेप, रिवाइटलाइज और रिफाइन। ये आपके स्किन को चार इफेक्ट देगा। ये कैसे देगा उसके लिए थेरेपी करने का तरीका है, वो तरीका क्या है वो बताएँगे। इसके अलावा जो ये डिवाइस है ये I P sixty six water proof है, मतलब इसको आप धो सकते हैं कैसे भी, पानी का टैप ऑन करो, उसके नीचे है ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, लेकिन ये वाटरप्रूफ है, किसी भी तरह से पानी का धार मार करके आप धो सकते हैं, पूरी तरह से कंप्लीटली वाटरप्रूफ है, डरने की जरूरत ही नहीं। तो ऑब्वियसली अगर ऐसा कोई डिवाइस बनाया गया इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस वाटरप्रूफ, तो ये क्वालिटी स्पीक्स, तो ये going to be costly. Then wireless charging, wireless charging वाला खाली चार्जर खरीद करके देखो मोबाइल का, अच्छी क्वालिटी का, तो you are getting wireless charging इसमें है, ताकि आप करते करते बीच में रख दो तो ये चार्ज होना शुरू हो जाए। अलग से तार लगा हुआ है तो जहां पे स्विच बोर्ड है वहीं जाके खड़ा होकर के करना पड़ेगा, तो ये सब झंझट नहीं है। वायरलेस चार्जिंग है इसमें, इसका जो बेस है उस पर रख दीजिए, चार्जिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो ये कन्वीनियंट भी है यूज करने के लिए। अब इसका फंक्शनल इंटरफेस, कि इसमें क्या-क्या फंक्शन है, कैसे कैसे यूज करना है, प्रोडक्ट की स्पेसिफिकेशन, और इसको इसके जो अलग-अलग चार स्टेप हैं। पहला स्टेप मेकअप रिमूवल, तो मेकअप आप जो नॉर्मली जैसे हटाते हैं पानी से धो करके वैसे भी हटा सकते हैं। इसमें मेकअप रिमूवल हेड भी दिया गया है मेकअप रिमूव करने के लिए। स्टेप टू में फेस को मॉइस्चराइज कैसे करना है, उसके बाद स्टेप थ्री में इसको अप्लाई कैसे करना है। इसमें ऑटो मोड भी है और अलग-अलग आप आरएफ यूज करना चाहते हो, लाइट यूज करना चाहते हो, उसको आप चेंज चूज भी कर सकते हो कि मेरे को यही यूज करना है, या फिर आप ऑटो मोड में डाल सकते हो जिसमें पांच-पांच मिनट आपको तीनों पंद्रह मिनट का एक साइकिल होता है इसका, जिसमें से आपको पांच-पांच मिनट ईएमएस का और ये लाइट का हर चीज का फायदा मिलेगा ऑटो मोड। तो ये सारी चीजें कैसे करनी है वो भी बताया जाएगा, इसको करने समय क्या सावधानियां रखनी है वो भी बताएंगे, अगले सेशन में कवर करेंगे इसको, ठीक है। तो इसके यूजेस के बारे में अगले सेशन में हम पढ़ेंगे। आज का सेशन हम यहाँ खत्म करते हैं और रिकॉर्डिंग में बंद करता हूँ।